राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज है मकर संक्रांति और अभी टाइम हो रहा है शाम के लगभग साढ़े पाँच बज रहे हैं और हस्बैंड आज काफ़ी जल्दी आ गए हैं। मेरे लिए यहाँ पे लेकर आए हैं माल्टे। तो माल्टे मैं ही खाती हूँ, वो नहीं खाते हैं और मुझे माल्टे बहुत पसंद हैं। तो चलिए आज की रेसिपी मैं देने वाली हूँ आप सभी को दूध पीठे की। काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आप सबके आ रहे थे कि दीदी आप दूध पीठे की रेसिपी लेकर आइए, क्योंकि मकर संक्रांति आती है ना तो बहुत सारी जगह पर ये रेसिपी बनती है और खाई जाती है। तो आप सभी को सबसे पहले मेरी तरफ से मकर संक्रांति की बहुत सारी शुभकामनाएं दोस्तों। और यहाँ मैंने ऐड कर दिया है कढ़ाई में लगभग एक से डेढ़ लीटर दूध है ये गाय का, और ये उबला हुआ दूध है। एंड यहाँ पे लिया है मैंने चावल का आटा। पीठा बनाने के लिए अगर आप आटा ले रहे हैं तो ध्यान रखिएगा जो आटा है ना आपका ज़्यादा से ज़्यादा मोटे वाले चावल का आटा होना चाहिए, या फिर जो अरवा चावल रहता है उसका आटा होना चाहिए। इससे आपके पीठे बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और बहुत ही अच्छे बनेंगे खाने में भी। तो चावल के आटे को गर्म पानी में डाल के हमें ठंडा करके अच्छे से इसे मैश कर लेना है और इसे सॉफ्ट कर लेंगे। जब तक ये सॉफ्ट नहीं होगा तब तक आपके पीठे अच्छे नहीं बनेंगे। तो ये जो आटा है, कल मैंने दाल पीठे की रेसिपी आप सभी के साथ शेयर की थी, उसी में से मैं थोड़ा सा बचा दी थी, तो वही मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे। एंड यहाँ देख सकते हैं मैंने लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट। तो इस रेसिपी में आपके ऊपर डिपेंड है, आप ड्राई फ्रूट डाल भी सकते हैं, आप स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ दूध और चीनी और चावल के आटे से भी बनाई जा सकती है। तो हम इसके अंदर भरेंगे थोड़ा-थोड़ा खोया। तो खोया मैं थोड़ा सा बना के रखती हूँ फ्रिज में एडवांस में, क्योंकि मुझे रेसिपी बनानी होती है तो खोया मेरे पास हमेशा थोड़ा बहुत तो रहता ही है। जैसे जैसे घर में दूध बचता रहता है तो उसको इकट्ठा करती हूँ दो से तीन दिन का, और उसे खोया बना के मैं फ्रिज में स्टोर कर लेती हूँ। तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट में मैंने लिया है थोड़ा सा पिस्ता, काजू एंड लिया है थोड़ा सा बादाम। और इधर जो खोया है उसको हमने अच्छे से भून लिया है। ध्यान रखिए अगर आप बाज़ार का खोया ले रहे हैं तो उसको भूनना ज़रूरी है, और घर का है तो सिर्फ उसे मेल्ट कर लें और ठंडा कर लें। तो यहाँ पे खोए को मैंने कर लिया है बिल्कुल ठंडा, और अब डालूंगी इसमें सारे ड्राई फ्रूट एंड दो इलायची डाल दी है मैंने कूट के छोटी वाली, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो हम तीनों ही चीज़ों को अच्छे से इन्हें मिक्स करेंगे। उससे पहले मैं डाल रही हूँ यहाँ पे तीन चम्मच शुगर। तो ये पिसी हुई चीनी है और इसे हम थोड़ा सा ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और गरम खोए में बिल्कुल भी मत डालिएगा, नहीं तो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी ये। तो जब खोया ठंडा हो जाए उसके बाद ही आपको शुगर डालना है इसमें। तो चलिए स्टफिंग हमारी तैयार हो गई है और इधर पेड़े भी बिल्कुल तैयार हैं। तो यहाँ पे पेड़ों को हमें बिल्कुल कटोरी शेप देनी है और हल्का सा मैं देसी घी लगा रही हूँ, हाथों पे मेल्ट कर लिया था मैंने देसी घी। और कटोरी शेप दे के हमें स्टफिंग थोड़ी सी ही भरनी है। पहले वाले पीठे में मैंने बहुत ज़्यादा स्टफिंग भर दी थी तो वो फट गया था, इसीलिए मैं ये दूसरा पीठा बना रही हूँ।
और इसको अच्छे से हम बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल लाइट हाथों से ही इसको हम अंदर फोल्ड करेंगे। और जैसे जैसे आप इस तरह से करते जाएंगे बहुत ही इजीली से बंद हो जाएगा। आप चाहो तो उसके थोड़ा सा यहाँ पे पानी भी लगा सकते हो ताकि दूध में जाने के बाद आपका पीठा खुले ना। वैसे तो ये बिल्कुल नहीं खुलेगा, आप बस थोड़ा सा स्टफिंग का ध्यान रखिएगा कि स्टफिंग थोड़ी सी कम डालिए। जैसे जितना आप आटा ले रहे हैं उसी के हिसाब से आपको स्टफिंग भरनी है। और यहाँ पे मैंने इसी तरह से सारे पीठे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए आगे का प्रोसेस देख लेते हैं। तो यहाँ पे दूध अच्छे से उबल गया है और गाढ़ा होने ही वाला है, लगभग थोड़ा बहुत कम हो गया है दूध। और दूध को आपको ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस थोड़ा थोड़ा थिक होना शुरू हो जाए तभी हम इसमें सारी पिठियों को ऐड करेंगे। और ध्यान रखिएगा जब आप इसमें पीठे डाल रहे हैं ना तो इसे बिल्कुल भी मत चलाइएगा, नहीं तो पीठे आपके घुलने और टूटने शुरू हो जाएंगे। इसे हम पहले उबलने देंगे पाँच से छः मिनट। उसके बाद देखिए उबल के ना ये मोटे-मोटे हो गए हैं और ऊपर आ जाते हैं दूध पे। जैसे दूध उबलता है ना तो दूध के ऊपर आने शुरू हो जाते हैं, तब आप समझ जाइए आपके पीठे बिल्कुल पक्के तैयार हो गए हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट, थोड़ा सा खोया बच गया था वही डाल दिया है, और दो से तीन चम्मच मैंने चीनी डाल दी है ताकि पीठे हमारे अच्छे से मीठे हो जाएं। और इनको देखिए पलटते टाइम पे बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे, और इतनी आसानी से ये पलटे जा रहे हैं, यकीन मानिए बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। और बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, स्पेशली मकर संक्रांति पे लोग इसे बनाते हैं, खाते हैं। वैसे तो काफ़ी ज़्यादा लोग इसे सीज़न में कभी भी बना खा सकते हैं, लेकिन मकर संक्रांति एक ऐसा त्यौहार है ना कि इस त्यौहार पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बनाई जाती हैं, स्पेशली पीठे, दाल पिट्ठी और मंगोड़े, ऐसी ऐसी चीज़ें बनती हैं। तो यहाँ पे, अ, जो दूध पीठा है वो बनकर तैयार है। तो दोस्तों रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही टेस्टी है एंड आप सभी के घर वालों को बहुत पसंद आएगी। और हस्बैंड तो कह रहे थे कि खाने के बाद कोई शब्द ही नहीं बन रहा है कि चावल के आटे से भी इतनी मज़ेदार रेसिपी बन सकती है। तुमने चावल के आटे की दो मज़ेदार रेसिपी मुझे खिलाई, जो मैंने एक कल आप सबके साथ शेयर की थी और एक आज। तो दोस्तों ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। देखिए एकदम रसमलाई जैसा फ्लेवर आ रहा है इसका और देखने में भी लग रही है। तो यहाँ पे मैंने थाली लगा दी थी खाने की, और मैंने एक रेसिपी और बनाई है जो आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगी। हसबैंड आज काफ़ी जल्दी आ गए थे और पहले तो निहार रहे हैं थाली को कि क्या-क्या बनाया है। मैंने सिर्फ दो रेसिपी बनाई है, साथ में चावल चाय बनाई है अदरक वाली। और ध्रुव तो बस हमेशा की तरह चीज़ों को देखते हैं, खाते नहीं हैं, और बस टेस्ट करना ही उनका ये होता है कि हाँ खा लिया उन्होंने। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मैं आ गई हूँ अभी वीडियो के एंड पर। आशा करती हूँ कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी, तो ट्राई ज़रूर करना। मैं मिलूंगी आप सभी से कल एक और अच्छी रेसिपी के साथ। Bye bye, take care, love you all and Har Har Mahadev.